हेलो फ्रेंड्स आपका हमारे टूचनल पर सौगत है देखिए आज हम कुछ टाइम टेबल के बारे में बात करेंगे कई बच्चों को बहुत कंफूजन है इस्याम को ले करके तो सीरियल वाइज बात करेंगे पहले विकाम फर्स्ट यर उसके बाद विकाम सेकेंड यर उसके बात करेंगे VVSPU वीर बहादूर सिंग वीर बहादूर सिंग पुर्वांचन इंवर्सिटी जॉनपुर वी बीस्प्यो के टाइम टेबल की बात करेंगे क्या आपका एक्जाम कब है ठीक है इसमें आपको तीन पेपर देना है आए पहला पेपर आपका है 6 अप्रेल 2022 को पहला पेपर है 6 अप्रेल 2022 को सब्जेट का नाम है बिजनेस औरगनाइजेशन यानि कि ब्यवसाइक संगठन इसकी टाइमिंग है देखें आपे लिखा हुआ है धाई से चार्थ कीसरी मीटिंग में होगा डेट एट इंटे का पेपर है और या तीसरी मीटि जाएगा आप इसे ध्यान दीजेगा सबी टाइम टेबल को पूरा देख लिजी अच्छे से यह आपको ओएमर सीट पर कराया जाएगा तो पहला पेपर बिजनेस औरगनाइजेशन है कब से कब तक है धाई से लेकर के चार दो बज़ की तीस मिनट से चार बज़ तक होगा अगला पेपर आपका अठ अपरैल को है बिजनेस स्टैक्स बिजनेसस्टैका आपकी है सब्सक्राइब कर दूसरी मिटिंग में सब्सक्राइब तीसरा पेपर आपका बिजनेस बिजनेस कम्म्मौनिकेशन जो आपका धाई से चार बिजनेस कम्मौनिकेशन और आपकर दिया है वह कप देगा 11 आपने 2022 को introduction to computer application और देखिए यह तो आपका हो गया paper लेकिन एक paper और है जो आपका पहले देते थे परयावन और राष्टगारों करके तो इसमें आपको परयावन विज्ञान करके देना है जो आपका पहले तारिक को पहले दिन ही होगा पहले दिन का मतलब क्य और यतने विज्ञार थी हैं जिस भी सब्जेक्ट के हैं उनको या परयावन विज्ञान देना है साड़े 11 से एक बज़े के वीच 24 मार्च को ठीक है अब इसके बाद हम विकाम सेकेंडियर का टाम टेवल आते हैं आप इसको देखना चाहिए एक बार इसकी शॉट ले सकते इसके पहले हम विकाम फर्च्ट का टाम टेवल दिखाये थी अभी हम विकाम सेकेंडियर का है और किस इरिवर्सेटी का है वी वी एस पी यू जाउनपुर वी वी एस पी यू जाउनपुर का टाम टेवल है यह सेकेंडियर का है सेकेंडियर का आपको पता होना च ... है कि समय कब से कब तक रहती थी इसके पहले 2-5 ने टी थी इस बार लिखा हुआ है ना है भार पी Nejम से चाड्य पांच कि दो बस की तीज मिनट से पांच बस की तीज मिनट तक रहेगा पहला पेपर आपका है चार अप्रेल को फर्स्ट पेपर टाइम टेवल ने फॉस्ट पर लिखा या नि प्रुथम लिखा हुआ है और पैथर में आपको देना किसको है कमपणी ला ठीक है कमपणी ला पाहि को देना है पहला पेपर उसके बाद आज ए दूसरा पेपर 11 अप्रेए कर तीसरा कमझे पूर्ण फ्रेमवर्क तीसरा प्यक्रहर्श है बिज्ने रेगुलेटरी फ्रेमवर्क चौधा पेपर कब आपका होगा 23 चार त्यानि कि 23 अप्रेल को 14 पेपर है 14 पेपर का नाम है Income Tax यानि कि आयकर Income Tax यानि कि आयकर या इसी को आप कराधान कहते है ठीके अगला आपका 27 चार 2022 को 5 पेपर है Fundamentals of Interpreneurship Fundamentals of Interpreneurship 5 पेपर कब है 27 को उसके बाद 2 माई को है 6 पेपर Public Finance 2 माई को है 6 पेपर Public Finance 7 और Last पेपर है आपका Industrial Law और 2 गिक सन्नियम देखिए 7 पेपर आपका है 7 माई को ठीक है अब देखिए आप इसको Skinsort ले लिजिए और इसको आप अपने Copy पे लिख लिजिएगा कोई पेपर आपका छूटे ना उसके बाद लेके आते है Become Third Year का अब इतक हम Become First Year, Become Second Year का Time Table देखे थे अब जिसका जिसका Time Table लेव साब अपने Paper में Note डाउन कर लिजिएगा अब आईए देखिए Become Third Year का लेके आए होए है Time Table Become Third Year का यह का वो का प्रथम पाली में होगा साड़े साथ बज़े से सुबह में साड़े साथ बज़े से लेकरके साड़े साड़े सुबह तक देखे पहला पेपर है 26 चार को पहला पेपर Become Third Year का है 26 चार को पेपर का नाम है Corporate Accounting पहला पेपर 26 चार को तीसरा पेपर है थर्ड पेपर क्या है Money and Financial System Money and Financial System तीसरा पेपर है 10 मही को उसके बाद 11 मही को उसके ज़स्ट दूसरे दिन है 11 मही को चौथा पेपर है Information Technology and Its Implication in Business Information Technology and Its Implication in Business चौथा पेपर कब 11 मही को उसके बाद 17 मही को है पांचवा पेपर यह Optional होता है ठीक है Optional Group 5 होता है तिया Group B वाला Group B वाला Optional है ठीक है Principal of Marketing क्या Principal of Marketing 17 मही को उसके बाद 20 मही को है 6 पेपर यह भी Optional होता है International Marketing देखिए Optional वाला अलग-अलग College में जो पढ़ाय जाता होगा वह आप करेंगे और हमारे यहां इस College में यह दोनों चलता है कौन सा? Principal of Marketing और International Marketing देखिए हम आपकी B.com से रिलेटेड जितने भी टाम टेबल थे सब्जेक्ट और सब्जेट का नाम का पेपर है सब्जेट का नाम और का पेपर है इन सारी चीजों को क्लियर करने के कोशिस की है इसके वाद जो भी समस्चिया हो आप इसक्रिप्शन बास में आप कमेंट करें उसको हम जिस प्रकार से दूर कर सकेंगे दूर करने का प्यास करेंगे धन्यवाद